आप देख रहे हैं Samyak India Tv.
जय भीम साथियों, Samyak इंडिया टीवी में आप सभी का स्वागत है। और आज हम दिल्ली के India_gate पे मौजूद हैं और आज एक महत्वपूर्ण विषय फिर से आप लोगों के बीच में हम लोग लेके आए हैं कि युवा पीढ़ी बाबा साहब के मिशन को कैसे पहचाने, कैसे जाने, उसके बारे में बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आज जयपुर से डॉक्टर एम एल परिहार जी। हम उनसे जानते हैं, उनके विचार लेते हैं। Samyak इंडिया टीवी में आपका स्वागत है सर।
शुक्रिया। आ, बाबा साहब का बहुत बड़ा नाम है, आज पूरी दुनिया उनको याद करती है। अगर हम संविधान की बात करते तो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का जो भाव बाबा साहब ने उसके अंदर दिया, कितना विद्वतापूर्ण है और कितना उसके अंदर व्यापक प्रभाव है। बहुजन समाज की आपने बात की और ख़ास तौर से युवा वर्ग की बात की। बहुजन समाज के युवा में जोश तो है, लेकिन मैं ये अंडरलाइन करना चाहूँगा कि वो जोश के साथ उनको होश में रखना बहुत ज़रूरी है, जागरूक रहना बहुत ज़रूरी है, वो किस दिशा में जा रहे हैं। बाबा साहब ने शिक्षित बनो, संगठित हो, संघर्ष करो। संघर्ष का मतलब बाबा साहब ने किसी से लड़ाई झगड़ा, गाली गलौज या उस वहाँ का नहीं था। शिक्षा का मतलब यूँ नहीं कि पढ़ाई लिखाई के खुद के परिवार तक सीमित रह गए। संगठित का मतलब ये नहीं कि खाली संस्थाएं बना रही, पदाधिकारी बन गए। अब जहाँ तक बहुजन समाज के युवा का सवाल है तो मैं देख रहा हूँ कि बाबा साहब के नाम पे युवा जय भीम तो बोलता है, लेकिन जय भीम बोलने से ही पार नहीं पड़ती है। जय भीम मतलब बाबा साहब को जीवन में उतारना पड़ता है, पीना पड़ता है, उनके जीवन को आचरण में उतारना पड़ता है। खाली आपने बाबा साहब के नीले झंडे को हाथ में पकड़ दिया या टी शर्ट पहन दी और बाज़ार में चल दिए दूसरों को उकसाने के लिए, दूसरों को गाली गलौज करने के लिए, वो माहौल ठीक नहीं है।
सर, एक, एक बहुत ही घटना ऐसी हो रही है, मैंने भी देखा है क्योंकि बहुत सारे युवा हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
जी जी।
तो गांव में जाते हैं जहाँ पे टी शर्ट पहन के, तो उनको टारगेट कर दिया जाता है, नीले झंडे देख के टारगेट कर दिया जाता है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो ये भी एक बड़ी दुविधा है, कैसे युवा पीढ़ी को आप समझाना चाहेंगे?
जी, ये आप बाबा साहब को पढ़िए ना, अपने रूम के अंदर, अपने घर के अंदर अच्छी सी सजी हुई तस्वीर लगाइए ना। आप यूँ नहीं कि लोगों से झगड़ने के लिए जय भीम करके चलते हैं, या रोड पे बिल्कुल ऐसे चौराहे पे आपने मूर्ति लगा दी जहाँ पे उसकी सुरक्षा होना भी संभव नहीं है, तो इससे बचना चाहिए। बाबा साहब को पहले पढ़ो। बाबा साहब का बहुत विपुल साहित्य है, कई लोग पढ़ते नहीं है बाबा साहब को, इसके लिए उनमें गंभीरता नहीं आती, उनमें मैच्योरिटी नहीं आती है, और वो पढ़े बिना, समझे बिना, उन बाबा साहब ने अगर बहुत मौका मिला उनके, उन्होंने बहुत आंदोलन किए, बहुत संघर्ष किए, लेकिन उन्होंने कभी हिंसा का सहारा नहीं लिया, थप्पड़ नहीं मारा।
जी जी, किसी को भी थप्पड़ नहीं मारा हुआ।
और आप देख रहे हैं कि महाड़ सत्याग्रह हो रहे थे, वो तालाब का आंदोलन हो रहा था, विरोधी लोग उन पे आक्रमण कर रहे थे, लाठियां चला रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी बाबा साहब की साथ तो अफगान युद्ध में लड़े हुए, वर्ल्ड वार में लड़े हुए रिटायर्ड फौजी थे। वो चाहते तो विरोधियों का कुछ भी कर सकते थे, लेकिन बाबा साहब ने कहा कोई भी हाथ नहीं उठाएगा। मतलब इसका मतलब ये था कि वो कायर नहीं थे, इसका मतलब ये नहीं था उनकी हिम्मत नहीं थी, उनका उद्देश्य था कि मुझे लंबा जाना है, मुझे दूरी का फासला तय करना है, मुझे अपने अनुयायियों के लिए कुछ हासिल करना है। उन्होंने सारा संघर्ष बौद्धिक स्तर पर किया। तो मैं अपने युवा साथियों को कहना चाहूँगा कि आज का दौर किसी को समाज में नफरत फैलाने का नहीं है। आप बाबा साहब का मिशन लेके जाइए, बाबा साहब की विचारधारा लेके जाइए, Buddha की विचारधारा लेके जाइए। बाबा साहब Buddha, कबीर, रैदास को लोग पढ़ना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, अपनाना चाहते हैं, तरीके से ले जाइए। और माहौल आप दूसरों से लड़ झगड़ करके सर्वाइव नहीं कर सकते। आज हमारे लोग नौकरियां नहीं है, आपकी बिजनेस नहीं है, खेती बाड़ी नहीं, बहुत मुश्किल हालात में है, तो वो लोग कहाँ जाएंगे? अब दूसरों को हम बैर भाव लेके, और न तो Buddha ने ये कहा, न बाबा साहब ने कहा। बाबा साहब को भी हर स्तर पर दूसरे जाति कौम के लोगों ने मदद की। आज भी है हमारे पक्ष में बोलने वाले लोग हैं, लिखने वाले लोग हैं, हर जगह है, उनका भी कभी-कभी सराहना कीजिए। इसलिए मैं फिर इसको अंडरलाइन करूंगा कि युवा पीढ़ी बाबा साहब को पढ़े, समझे और बौद्धिक स्तर पर अपने हकों के लिए संघर्ष करें।
सर आ, बात आपने कही साहित्य पढ़ना ज़रूरी है युवाओं को, लेकिन अगर अभी बात की जाए तो फेसबुक और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से बच्चे बाहर नहीं आ रहे, युवा साथी बाहर नहीं आ रहे हैं, और अगर उनसे किसी कोटेशन का हम रेफरेंस मांगे तो वो गूगल से उठा के देते, जो कि कई बार गलत भी होता है।
जी। जी। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल सही कहा। सोशल जो मीडिया पे की व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है, उसने भी थोड़ा गुमराह किया लोगों को। मैं कई बार देखता हूँ कि ऐसे लोग गुस्सा होता है कि बाबा साहब की फ़ोटो पे किसी ने पैर रख लिया तो वो धरना देने लग जाएंगे, आंदोलन करने। ये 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 परिपक्वता नहीं है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
तो साथियों, जिस तरीके से डॉक्टर साहब ने बताया कि युवा वर्ग को बड़ा संवेदनशील होना पड़ेगा, सहनशीलता रखनी पड़ेगी और अपने साहित्य इतिहास को पढ़ना पड़ेगा। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है, ज्ञानवर्धक लगती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने अमूल्य कमेंट कीजिए। जय भीम, जय भारत।